क्लास इलेवन में जितने भी बच्चे हैं जिनका फिजिक्स का एग्जाम होने वाला है फाइनल टर्म का, उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहेगी। इस वीडियो में हम PYQ'S की प्रैक्टिस करेंगे। Previous year क्वेश्चंस आपके जो पेपर में आ रखे हैं उन सभी पर आज हम क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। आज हम मैक्सिमम क्वेश्चंस ग्रेविटेशन चैप्टर से करेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला गया two identical spheres are placed in contact with each other, the force of gravitation between the spheres will be proportional to. तो एक बार आप इसको जरूर से अटेम्प्ट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। पहली बार में जो मैक्सिमम जो बच्चे हैं ना उस वो इस वाले क्वेश्चन को गलत करते हैं। मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे आपको डील करना है। यहाँ पर जो है ना आपको बोला गया two identical spheres are placed in contact with each other, the force of gravitation between the spheres will be proportional to. जो आपका ग्रेविटेशन फोर्स होगा ना वो इनमें से किसके प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। तो मान लिया आपके पास दो मासेस हैं, दो आपके पास स्फेयर्स हैं जो इस फॉर्म के हैं, और दोनों को कांटेक्ट में रख दिया एक दूसरे के साथ, और यहाँ पर जो इसकी रेडियस है कैपिटल कैपिटल आर मान ली और इसकी भी रेडियस कैपिटल आर, ठीक है। तो आपने ऐसे निकाल लिया होगा कि इसका जो मास है वो हमारा कैपिटल एम है और इसका भी मास कैपिटल एम है। तो यहाँ पर से आपकी ग्रेविटेशन फोर्स कितनी होगी, जो यहाँ पर आपकी ग्रेविटेशन फोर्स हो जाएगी एफ जी, वो हो जाएगी आपकी कितनी, G M square by two R का होल स्क्वायर, क्योंकि इन दोनों का जो यहाँ पर सेपरेशन है वो कितना है टू आर। तो ये आ गया आपका जी एम स्क्वायर बटे में फोर आर स्क्वायर, ठीक है। तो आपको यहाँ पर से दिख रहा है जो आपका ये जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है ना ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर के, ठीक है। तो जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन को टिक करोगे वैसे ही वाला आंसर आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। गलत कैसे होगा मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। यहाँ पर आपको बोला गया आपको ना दो आइडेंटिकल स्फेयर्स बोले हैं, कहाँ आपको ये बोला गया कि आपके इन दोनों ही स्फेयर्स के मासेस सेम है, ये आपको कहीं पर भी नहीं बोला, ठीक है। ये आपको बोला गया है कि आपके पास दो आइडेंटिकल स्फेयर्स हैं, दो आइडेंटिकल स्फेयर्स हैं पर उनके मास सेम नहीं है, ये आपको कहीं पे भी नहीं बोला, कहीं पे भी नहीं बोला, ठीक है। तो हम यहाँ पर मास सेम नहीं ले सकते, डेंसिटी आपकी इन दोनों की सेम होगी, ठीक है। तो यहाँ पर से आपने पढ़ा होगा density is equal to mass upon volume होता है। अगर मैं यहाँ पर से मास निकालना चाहूँ तो ये हो जाएगा आपका कितना, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और वॉल्यूम आपका क्या होता है स्फेयर का, four by three pi R cube. तो यहाँ पर से जो आपका यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स होगा ना वो आपका यहाँ पर होगा कैपिटल जी इंटू जो यहाँ पर इस वाले का स्फीयर का जो मास हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ये rho four by three pi r cube, और इस पूरे का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, क्योंकि आपके पास दो मासेज हैं, divide by r square, two r square और टू का स्क्वायर फोर, ठीक है। तो ये हो गया आपका कितना जी रो स्क्वायर, और ये हो गया आपका चार का स्क्वायर सोलह बट्टे नौ पाई स्क्वायर आर की पावर सिक्स और डिवाइड बाय ये हो गया आपका फोर आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर से जो है ये कट के क्या हो जाएगा आर की पावर फोर, और यहाँ पर जो आपका फोर्स होगा वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, वो हो जाएगा आपके आर की पावर फोर के, ठीक है, क्योंकि ये सारा सारा आपका क्या है कांस्टेंट है, इसको हमने के मान लिया तो ये आपका कांस्टेंट हो गया, और ये प्रोपोर्शनल किसके है आर की पावर फोर के। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर है आपका थर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होगा ना वो आपका आर की पावर फोर के प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि आपके पास ना यहाँ पर एक वन के जी का मास है जो स्फीयर फॉर्म का है, एंड यहाँ पर जो है आपका तीन मास रख दिए गए हैं इस प्रकार से कैपिटल एम के, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये इस टाइप से है, ठीक है। तो ये जो है आपका एक स्क्वायर है जिसकी सारी साइड्स क्या है इक्वल है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो आपकी नेट फोर्स है, नेट फाइंड नेट फोर्स एट, इसको मान लिया हमने ए बी सी डी, ठीक है, net force at A point, ठीक है, ए पॉइंट पे आपको नेट फोर्स बताना है। तो यहाँ पर से यहाँ पर जो आपका यहाँ पर ए पॉइंट है, यहाँ पर किस किस की वजह से यहाँ पर फोर्स लगेगा, ये एक तो आपका इस प्रकार से यहाँ पे एक फोर्स ऐड करेगा इस बी, बी की जगह पे यहाँ पे जो मास रखा है इसकी वजह से, और एक आपका इस प्रकार से यहाँ पे फोर्स लगेगा इस वाले मास की वजह से, और यहाँ पर लगेगा आपका किस प्रकार से यहाँ पे, ठीक है, एक आपका ये फोर्स हो गया, ये फोर्स हो गया और ये फोर्स हो गया, इन सभी मासेस की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर से हमने यहाँ पर एफ वन निकाल लिया, इसको मैं नाम दे देता हूँ एफ वन, ये हो गया आपका एफ टू और इसको दे दिया एफ थ्री। तो स्टार्ट करते हैं। ये हो गया आपका कितना, इसकी बात करें तो आपके दो मासेस हैं, एक का है वन के जी और दूसरा है आपका एम, तो G M into one divide by separation है आपका ए का, तो ए स्क्वायर, जी एम बटे ए स्क्वायर, ठीक है। एफ टू बराबर ये हो गया आपका कितना, यहाँ पर एफ टू हो गया आपका, ये वाला सेपरेशन हो गया आपका रूट टू ए, जो आपका डायगोनल होता है स्क्वायर का वो कितना होता है root two times of side of square. तो यहाँ पर जी एम इंटू यहाँ पर ये वाला मास है आपका वन और ये आपका एम, तो अपॉन में वन डिवाइड बाय रूट टू ए का होल स्क्वायर, तो जी एम बटे टू ए का स्क्वायर। तो यहाँ पर से एफ थ्री की बात कर लेते हैं, तो ये हो गया आपका कितना, ये भी आपका, आपका हो गया जी एम बटे ए स्क्वायर। अब अगर मैं इसको ए, इसको अगर मैं एफ बोल दे रहा हूँ तो ये हो गया आपका एफ बाय टू, और ये आपका कितना हो गया एफ। तो यहाँ पर जे, यहाँ पर से जो आपका वन के जी का ब्लॉक है, इस पर कौन कौन सी फोर्स एक्ट कर रही है, एक और ये आपकी एफ वन, इस प्रकार से एफ वन, और यहाँ पर और आपका कौन सा एफ थ्री, और यहाँ पे एफ टू, ठीक है। तो एफ वन और एफ थ्री के बीच में एंगल की बात करें तो यहाँ पर आपका कितना एंगल है एफ वन और एफ थ्री के बीच में, ये आपका नाइन्टी डिग्री का। तो नाइन्टी डिग्री पे आपको पता होना चाहिए, जो नाइन्टी डिग्री पे आपका रिजल्टेंट आता है वो रूट टू टाइम्स ऑफ उन दोनों में किसी भी एक वेक्टर के बराबर होता है, ठीक है। जब कभी भी आपका ये जो है एफ के बराबर है, ये जो है आपका एफ के बराबर है और ये भी एफ के बराबर है, तो ये दोनों जब एफ के बराबर होते हैं तो फिर यहाँ पर जो इनका जो रिजल्टेंट है वो बिल्कुल मिड से जाता है और यहाँ पर इन दोनों के रूट टू टाइम्स होता है, ठीक है, root two times of F, ठीक है। प्लस में ये वाला भी किसके बराबर है, एफ के, एफ बाई टू के बराबर। एफ टू है आपका कितना, एफ बाई टू, तो इसको लिख दिया हमने एफ बाई टू। तो इसमें दोनों के दोनों जो आपके वेक्टर्स हैं इन दोनों को रिजॉल्व कर लिया, तो ये root two times of F आ गया और ये हो गया आपका प्लस में एफ बाई टू, ठीक है। तो नेट की बात करें, एफ नेट, ये हो गया आपका रूट टू एफ प्लस में एफ बाई टू, एफ को कॉमन ले लेते हैं, ये हो गया आपका कितना रूट टू प्लस में वन बाई टू। अब यहाँ पर से एफ की वैल्यू आपकी कितनी थी, एफ की वैल्यू थी आपकी जी एम बटे ए स्क्वायर, तो जी एम बटे ए स्क्वायर दो की मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू रूट टू प्लस में one divide by two, two को बाहर निकाल लिया यहाँ पर से, तो ये हो गया आपका जी एम बटे टू ए स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइनली आंसर। और यहाँ पर दो को हमने बाहर निकाल लिया था तो टू रूट टू प्लस में वन, ये हो गया आपका फाइनली आंसर, ठीक है। तो इसमें जो है आपको अगर वेक्टर्स आता है तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। वेक्टर्स पे आपको अच्छे से सीखना है क्योंकि वेक्टर जो है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है साइंस वाले बच्चे के लिए। ये जो है बेसिक मैथ्स में ही कवर हो जाता है, बेसिक मैथ्स में इसको जो है आपको कवर करना चाहिए वेक्टर्स को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया कि आपके पास ना एक इस प्रकार से एक आपका सिस्टम बना दिया गया जिसमें आपके पास यहाँ पर आपको नेट ग्रेविटेशनल फील्ड बतानी है, बोले तो नेट ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी बतानी है, कहाँ पर, ओरिजिन पर, ठीक है। तो ऐसे आपके पास इन्फिनाइट मास सिस्टम्स हैं जिनका यहाँ पर से ओरिजिन से डिस्टेंस गिवन है one metre, two metre, four metre, eight metre, ठीक है। ऐसे ही आपका कंटिन्यूसली ऐसे ही आएगा आपका इसका डबल सिक्सटीन मीटर, फिर आएगा आपका कितना बत्तीस मीटर, इसका डबल, फिर इसका डबल चौंसठ मीटर।
ठीक है, इस प्रकार से आपको डिस्टेंस भी गिवन है। अब यहाँ पर जो है आपको क्या करना होगा वो आपको मैं बताता हूँ। आपको जो है ई नेट फाइंड करना है एट ओरिजिन, ठीक है। तो E one plus E two, यहाँ पर जो है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल लगेगा आपका किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का। तो ई थ्री ऐसे करते करते कहाँ तक, ई इन्फिनिटी तक, ठीक है। तो यहाँ पर से ई नेट बराबर ये जो आपका ई इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, सॉरी ग्रेविटेशनल फील्ड, मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड गलती से बोल दिया, यहाँ पर जो आपका ग्रेविटेशनल फील्ड है ई, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका कितना, जी एम बट्टे आर स्क्वायर इसका फॉर्मूला होता है, और आर की जगह पे कितना है ये वन मीटर, वन का स्क्वायर, ऐसे ही ये जी एम बट्टे टू का स्क्वायर, जी एम बट्टे ऐसे ही फोर का स्क्वायर, और ऐसे करते करते कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, जी एम बट्टे एट का स्क्वायर इन्फिनिटी तक, ठीक है। अब जो है हम यहाँ पर से क्या करेंगे, सभी में से आपको क्या जी एम कॉमन दिख रहा है, और यहाँ पर से वन बाय वन का स्क्वायर प्लस वन बाय टू का स्क्वायर, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, वन बाय टू की power four plus one by two की पावर थ्री लिख सकता हूँ, और उसकी पावर टू है तो टू की पावर सिक्स, ऐसे ही कंटिन्यू इन्फिनिटी तक। अब जो है इसमें जो है ना आपका जीपी प्रोग्रेशन लग रहा है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। और आपने, अगर आप मैथ्स के स्टूडेंट हो तो फिर आपको ये पता होना चाहिए, अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो तो फिर आपको मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। जब कभी आपको सम ऑफ इन्फिनिटी टर्म्स निकालना हो ना तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है ए बट्टे वन माइनस आर, ठीक है। यहाँ पर आपको इन्फिनाइट यहाँ पर टर्म्स दिख रही हैं, और यहाँ पर ना आपके, आपका इसका एक एक हिंट भी होता है, उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो आपका आर है ना वो much much less than one होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये है आपका one by two, one by two की पावर टू है, ठीक है। यहाँ पर जो है ये आपका कॉमन रेशियो आ रहा है, ये जो आर है ये इसको बोलते हैं हम कॉमन रेशियो, कॉमन रेशियो। ये कैसे निकलता है, आप किसी भी टर्म को यहाँ पर ले सकते हैं, इस वाले टर्म को हमने ले लिया और इसके पिछले टर्म से इसको डिवाइड कर देते हैं, तो one by two square divide by one by one का स्क्वायर, तो ये आपका आ जाएगा वन बाय टू का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया, कॉमन रेशियो। तो ये आपको दिख रहा होगा ये है आपका वन बाय फोर, और वन बाय फोर आपका कितना होता है जीरो पॉइंट टू फाइव, तो आपको दिख रहा है ये वन से बहुत छोटा है, ठीक है। तो वन से बहुत छोटा है तभी हम इसका इस वाले फॉर्मूले में अप्लाई कर सकते हैं। ए होता है आपका यहाँ पर फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म मतलब पहली संख्या, पहली संख्या कौन सी है वन, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो गया आपका। एस इन्फिनिटी कितना हो गया ए, ए है आपका one divide by one minus R आपका कितना है वन बाय टू की पावर टू, तो वन बाय फोर, ये आपका कितना थ्री बाय फोर, और इसको ऊपर ले जाते हैं फोर बाय थ्री। तो यहाँ पर से हमें इसको यहाँ पे पुट करना था, इस पूरे की वैल्यू कितनी आ गई, इस पूरे की वैल्यू आ गई हमारी कितनी फोर बाय थ्री।
ई नेट हो जाएगा आपका यहाँ पर से कितना, four by three times of G M. जो ही बच्चा यहाँ पर मैथ्स का स्टूडेंट होगा उसको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, बाकी बायो वालों को भी समझने, समझ में आ गया होगा। अगर आपने ये वाला क्वेश्चन पहले से अटेम्प्ट कर रखा है तो आपको ये वाला समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन पता है ना तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से डील कर सकते हो। बाकी जो भी मैंने आपको यहाँ पर समझाया ये आप यहाँ पर थोड़ी देर के लिए याद भी कर सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया कि आपको ना यहाँ पर स्मॉल जी की वैल्यू बतानी है इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पर जो है आपको जी स्मॉल जी की वैल्यू पता होगी, ये होती है आपकी जी एम बट्टे आर स्क्वायर। बहुत जगह इसका अप्लाई भी होता है तो इसको ना आप याद ही कर लें, बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो जी एम बट्टे आर स्क्वायर होता है। यहाँ पर जो है ना मास ऑफ अर्थ को मैं यहाँ पर रिप्लेस कर रहा हूँ किससे, ये जो आपका मास है इसको मैं रिप्लेस कर रहा हूँ कैसे, मास का अभी मैंने आपको बताया था कैसे लिख सकते हैं, ये होता है आपका डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर कितना होता है, कोई सा भी प्लेनेट वगैरह है तो उसका जो वॉल्यूम होगा वो four by three pi R cube होगा और इंटू डेंसिटी, तो four by three pi R cube into density, तो जी बराबर जी बट्टे आर स्क्वायर, मास कितना आ गया four by three pi R cube into density, R square से आर क्यूब गया, ये बचा आपका आर, तो इन सबको एक साइड कर लेते हैं, four by three pi into density G R, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना ये पूरा पूरा आपको एक कांस्टेंट की तरह भी ट्रीट कर सकते हैं, इसको के नाम दे देता हूँ। और यहाँ पर जो आपका यहाँ पर जी है ये भी कांस्टेंट है, पर यहाँ पर जो आपका डेंसिटी है ना वो अलग-अलग प्लेनेट के लिए अलग-अलग हो सकता है, तो इसको ना हम यहाँ पर कांस्टेंट से बाहर निकाल लेते हैं। इसको मैं यहाँ पर इसके साइड में लिख देता हूँ, तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा अच्छा लिख देता हूँ, यहाँ पर इसको हटा देते हैं, दोबारा लिखते हैं जी बराबर ये हो गया आपका कितना फोर बाय थ्री जी और पाई की वैल्यू कांस्टेंट, और ये हो गया आपका डेंसिटी इंटू आर। ये दोनों यहाँ पर वेरिएबल हो सकते हैं, पर यहाँ पर जो है इन सब की वैल्यू क्या होगी कांस्टेंट, क्योंकि यहाँ पर पाई भी कांस्टेंट है, जी भी कांस्टेंट है, यूनिवर्सल कांस्टेंट, और यहाँ पर फोर बाय थ्री तो कांस्टेंट ही है, ठीक है। तो जी की वैल्यू होगी के टाइम्स ऑफ रो आर। तो अगर मैं आपसे पूछूँ जी आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो आप कहेंगे हाँ, जो जी है स्मॉल जी वो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। और डेंसिटी की भी क्या है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अगले क्वेश्चन में आपको क्या कहा है कि the height at which the weight of a body becomes one by sixteenth of its weight on the surface of earth. Surface of earth के जो इसका वेट है, अर्थ के सरफेस पे जो इसका वेट है किसी बॉडी का, वो है आपका वन, वो है आपका एम जी मान लेते हैं सर, सरफेस पे, तो वो हो गया आपका कैपिटल एम के बराबर। तो यहाँ पर आपको ये बोला गया कि the height at which the weight of a body becomes one by sixteenth of its weight on the surface of earth. जो सरफेस ऑफ अर्थ पे जो इसका वेट है, यहाँ पर एम से हमने इसको डिनोट किया है, तो यहाँ पर जो आपका एम है वो एम जी के बराबर है, कैपिटल एम एम जी के बराबर है। तो यहाँ पर से आपको ये बताना है कि किस हाइट पर जो आपका वेट ऑफ बॉडी है वो वन बाय सिक्सटीन हो जाएगा weight of body on surface of earth, ठीक है। तो यहाँ पर एम जी डैश की बात की जा रही है, ये आपका one by sixteenth of capital M, ठीक है। तो यहाँ पर एम जी डैश बराबर ये हो गया आपका एम जी बट्टे में सिक्सटीन, स्मॉल एम से स्मॉल एम चला जाएगा, जी डैश कितना आ गया जी बट्टे सिक्सटीन। अब यहाँ पर आपको हाइट बतानी थी जहाँ पर इसका वेट कितना हो जाए वन बाय सिक्सटीन। तो यहाँ पर जी डैश की आपकी वैल्यू होती है जी बट्टे वन प्लस एच बट्टे आर का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर से जी डैश को हम यहाँ पर रिप्लेस कर देते हैं किससे, जी बटे सिक्सटीन से, क्योंकि ये इसके बराबर है। तो जी से जी कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर इस वाले टर्म को ऊपर ले जाते हैं और सिक्सटीन को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पर से ये हो जाएगा आपका वन प्लस एच बट्टे आर का whole square is equal to में सिक्सटीन। अब यहाँ पर वन प्लस एच बट्टे आर बराबर कितना हो गया, ये हो गया आपका फोर के, रूट ले लिया तो, तो एच बट्टे आर बराबर कितना हो जाएगा थ्री। और यहाँ पर से अगर मैं हाइट पूछूं, हाइट कितनी आ गई थ्री टाइम्स ऑफ आर, मतलब अर्थ की रेडियस के तीन गुना जब हम ऊपर जाएँगे अर्थ के सरफेस के, तब इसका वेट कितना हो जाएगा one by sixteenth times of weight of object on the surface of earth, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन में आपको यहाँ पर क्या बोला गया कि आपके पास एक बॉडी है जिसका वेट है बहत्तर newton and moves from the surface of earth. एक आपका ये अर्थ है, जब ये इसकी सरफेस पे था ये वाला ऑब्जेक्ट, तब इसका यहाँ पर वेट कितना था, वेट था आपका 72 न्यूटन के बराबर। तो वेट कितना होता है एम जी बराबर 72। तो यहाँ पर से आपको बोला गया जब ये मूव करता है सरफेस, सरफेस ऑफ अर्थ के कितना, हाफ ऑफ रेडियस, तो आर बाय टू ये आपकी रेडियस होती है, और ये आर बाय टू ऊपर मूव करता है, ठीक है, ये वाला ऑब्जेक्ट आर बाय टू ऊपर मूव करता है। तो यहाँ पर जो आपका यहाँ पर न्यू वेट है वो आपको यहाँ पर फाइंड करना है एम जी डैश, आपको यहाँ पर ये फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो आपका जी डैश है वो हम कैसे निकाल सकते हैं, निकालते हैं, इफेक्ट ऑफ हाइट अबव अर्थ सरफेस, तो यहाँ पर से जी बट्टे में वन प्लस एच बट्टे में आर का होल स्क्वायर, और यहाँ पर हाइट कितनी है, half of radius R by two, ठीक है। तो यहाँ पर से जी डैश बराबर जी बट्टे वन प्लस एच की वैल्यू होगी आर बाय टू इंटू में आर, इस पूरे का होल स्क्वायर, और दोनों साइड में मास से मल्टीप्लाई कर दूँ, मास तो आपका कभी भी चेंज नहीं होता तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पर से ये आपका क्या है, ये यही आपको यहाँ पर फाइंड करना था, न्यू वेट क्या होगा, तो न्यू वेट हो जाएगा आपका कितना, ये इसकी वैल्यू है बहत्तर और ये आर से आर कैंसिल, ये हो गया आपका कितना थ्री बाय टू का होल स्क्वायर, तो ये हो गया आपका nine by four, nine by four, इससे कट गया एट, तो थर्टी टू न्यूटन के बराबर आ जाएगा आपका न्यू वेट। अगला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहेगा। यहाँ पर आपको एस्केप वेलोसिटी का क्वेश्चन है। The ratio of escape velocity at a earth is V to the escape velocity at a planet VP. यहाँ पर आपको वी और वीपी का रेशियो बताना है। Whose radius and mean density are twice as that of earth. यानी कि यहाँ पर बोला क्या गया, जो प्लेनेट है ना वीपी, इसकी जो एस्केप वेलोसिटी निकालने का जो आपका हिंट है वो आपको मैं बता देता हूँ। यहाँ पर जो इसकी डेंसिटी है वो आपकी two times of density of earth है, और यहाँ पर आपको बोला गया कि आपका जो यहाँ पर रेडियस है आर पी वो क्या है, two times of radius of earth, ठीक है। इतनी सी बात इस लाइन में कही गई है। Whose radius and mean density are twice as that of earth. जो अर्थ है उसकी डेंसिटी और रेडियस का टू टाइम्स है इस वाले प्लेनेट पर, ठीक है। तो यहाँ पर से अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने अभी आपको क्या बताया था, यहाँ पर मैंने आपको बताया था एस के आई, अभी मैंने आपको बताया था एस के वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, टू जी एम बटे आर। और अभी मैंने आपको, आपको बताया कि मास जो है आप इसको डेंसिटी के टर्म्स में भी ले सकते हैं, जी बटे आर, और मास को डेंसिटी, डेंसिटी के टर्म्स में ले सकते हैं, density into volume four by three pi R cube. अब यहाँ पर से जो आपका यहाँ पर आर क्यूब है इससे आर कट जाएगा और यहाँ पर बचेगा आपका आर स्क्वायर। तो वी ई बराबर अंडर रूट में फोर टू जा हो गया आपका एट बटे थ्री और जी रो और ये हो गया आपका पाई और यहाँ पे बचा आपका आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर से आर स्क्वायर जो है हम यहाँ पर बाहर निकाल लेते हैं और ये जो है अभी अर्थ की बात हो रही है तो यहाँ पर मैं अर्थ लगा देता हूँ और यहाँ पर डेंसिटी ऑफ अर्थ, ठीक है। तो ये हो गया आपका आर ई अंडर रूट में eight by three G rho E और ये हो गया आपका पाई। और यहाँ पर से आपको फाइंड क्या करना था, यहाँ पर आपको इन दोनों का रेशियो फाइंड करना था, escape velocity of earth and escape velocity of planet. तो इन दोनों का आपको रेशियो फाइंड करना है, escape velocity of earth, escape velocity of planet. ये हो गया आपका कितना आर ई अंडर रूट में eight by three G rho E pi, और यहाँ पर से जो आपका प्लेनेट का रेडियस है वो आपका कितना है, वो है आपका two times of radius of earth, और ये हो गया आपका एट बाई थ्री जी, और रो कितना है, रो है आपका two times of earth into pi. सारी की सारी चीज़ें कट जाएंगी, यहाँ पर रो ई, रो ई से कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा आपका रूट टू, पाई से पाई कट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर से radius of earth, radius of earth से कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा आपका वन बाय टू और यहाँ पे बचेगा आपका रूट टू, ठीक है। वी रेशियो वी पी कितना आ गया, one ratio two root two. तो एक और बार मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन था। यहाँ पर आपको क्या बोला गया था कि आपको यहाँ पर रेशियो बताना है किसका, एस्केप वेलोसिटी ऑफ अर्थ जो आपका वी से रिप्रेजेंट किया गया, एंड एस्केप वेलोसिटी ऑफ प्लेनेट जो आपका वीपी से रिप्रेजेंट किया गया, जिसकी रेडियस कितनी है इस वाले प्लेनेट की, और उसका जो मेन डेंसिटी है वो है आपका twice of that of earth. जो आपका अर्थ का रेडियस है और अर्थ की जो डेंसिटी है उसके टू टाइम्स है। तो radius of planet is two times of radius of earth, density of planet is two times of density of earth. यहाँ पर सारी की सारी कैलकुलेशन करके रेशियो निकालना था, दोनों को डिवाइड कर दिया और यहाँ पर से आपका आ गया one by two root two. तो यहाँ पर से आपको पता लग गया जो इन दोनों का रेशियो है वो कितना है, वन बाय टू रूट टू। तो उम्मीद है जितने भी क्वेश्चंस मैंने आपको आज कराए हैं आप सभी को ये सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और बाकी फिर भी अगर कुछ भी डाउट है तो फिर आप कमेंट कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और बाकी इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो फिर वीडियो को लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल को जैसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर जितने भी आपके अपडेट्स हैं मैं वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। नेक्स्ट वीडियो मिलता है किसी साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।